हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और आज हम बात करने वाले हैं इंश्योरेंस के उस हिस्से की जिसे हम लोग बहुत ध्यानपूर्वक समझकर लेने की कोशिश करते हैं, वो है सरकारी कंपनी। तो दोस्तों आज हम इसी विषय पे बात करेंगे कि हमारे देश में अगर लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो कौन सी सरकारी कंपनी है और कौन सी निजी कंपनियां हैं जो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में काम करती हैं। दोस्तों पूरे तथ्य और साक्ष्य के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जिस कंपनी को हम अक्सर सरकारी कंपनी समझ लेते हैं वो बेसिकली है प्राइवेट। एक ऐसी कंपनी है जिसे हम हमेशा सरकारी कंपनी ही समझते हैं, उसका नाम है SBI life insurance या एसबीआई सेक्टर। तो दोस्तों एसबीआई बैंक के बारे में आपने सुना होगा, वो सरकारी बैंक है और इसी के चलते हम लोग ये समझ लेते हैं कि जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है SBI life insurance के नाम से, वो भी सरकारी है। अगर हम बात करें इंश्योरेंस में जनरल सेक्टर भी होता है जिसमें मेडिकल और व्हीकल इंश्योरेंस होता है, वो भी एसबीआई का जनरल इंश्योरेंस प्राइवेट ही है दोस्तों, और हम इसी के बारे में आज चर्चा करेंगे। तो दोस्तों जो कोई ये समझता है कि एसबीआई जो है वो लाइफ इंश्योरेंस और इंश्योरेंस सेक्टर सरकारी कंपनी है, वो कमेंट ज़रूर करे और इस वीडियो के बाद आपको पता ज़रूर चल जाएगा कि एसबीआई की लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस कंपनी वो पूरी तरीके से प्राइवेट है। लेकिन कई ऐसे एजेंट हैं जो एसबीआई में काम करते हैं और वो जब भी किसी कस्टमर के पास जाते हैं तो वो lic या सरकारी कंपनी अपनी कंपनी को बताते हैं SBI life insurance को, और इस तरीके से अपने प्रोडक्ट को बेचते हैं। और कस्टमर एसबीआई को हमेशा सरकारी ही मानता है, इसलिए वो इजी उनकी बातों को समझ लेता है और प्रोडक्ट खरीद लेता है। तो दोस्तों आज हम इसी विषय पे बात करेंगे SBI life insurance और lic of India. तो दोस्तों उसके लिए हमें समझना होगा इन दो बड़ी कंपनियों को या दो बड़ी संस्था को जो कि रेगुलेट करती है सभी बैंकिंग और इंश्योरेंस कंपनी को। बात करेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, जो कि देखरेख करता है सभी बैंकों के ऊपर, एक तरीके का रेगुलेटर है जो कि उन पे नज़र बनाए रखता है। इसी तरीके से इंश्योरेंस सेक्टर में भी रेगुलेटर है जिसका नाम है आईआरडीए, और वो भी सभी इंश्योरेंस कंपनी पे नज़र बना के रखता है। तो दोस्तों ये दो ऐसी संस्था है जो कि बैंक और इंश्योरेंस सेक्टर को अपने अंडर में रखता है और ये पूरी तरीके से गवर्नमेंट। दोस्तों, यही दोनों यानी reserve bank of India regulate करता है बैंकिंग सेक्टर को और आईआरडीए करता है इंश्योरेंस कंपनी को। तो जो भी चीज़ें या प्रोडक्ट दोनों सेक्टरों में से पास होते हैं वो इन्हीं दोनों संस्थाओं से होकर के आप तक या पब्लिक तक पहुंचते हैं। तो दोस्तों, सीधी और सिंपल भाषा में आज हम समझेंगे कि सरकारी इंश्योरेंस कंपनी कौन सी है और प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी कौन सी है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही चल गया होगा कि इंश्योरेंस सेक्टर में आईआरडीए जो है वो रेगुलेट करता है सभी इंश्योरेंस कंपनी को और एनुअल रिपोर्ट इसकी साइट पर आपको मिल जाएगी। इसी एनुअल रिपोर्ट में एक पन्ना या एक पेज पर बताया गया है कि कौन सी कंपनी सरकारी है और कौन सी निजी है। तो चलिए मैं आपको उस पेज को भी दिखा देता हूं और आप चाहे तो एनुअल रिपोर्ट आईआरडीए की साइट पर जाकर के भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें सरकारी कंपनी की तो सिर्फ एकमात्र कंपनी आ रही है, वो आ रही है लाइफ इंश्योरेंस ऑफ इंडिया यानी LIC ऑफ इंडिया, जो कि सरकारी कंपनी है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और ये जितनी भी बाकी कंपनियां हैं, 23 कंपनी, वो पूरी तरीके से निजी कंपनियां हैं, प्राइवेट कंपनियां हैं, यानी इनकी हिस्सेदारी पब्लिक सेक्टर में भी है यानी शेयर बाजार में। और बात करें इनकी कंपनियों के जो शेयर हैं वो बाहर विदेश में बैठी कंपनियां भी होल्ड करती हैं। तो दोस्तों, ये 23 कंपनियों में SBI life insurance भी आपको 20वें नंबर पर नज़र आ रही होगी, जो कि एक निजी इंश्योरेंस कंपनी है। तो दोस्तों, ये आप आईआरडीए पे भी सर्च कर सकते हैं, उनकी एनुअल रिपोर्ट जो आती है उसमें भी इस लिस्ट को आप चेक कर सकते हैं। 2019 और 20 की एनुअल रिपोर्ट है और पेज नंबर आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप क्रॉस चेक कर सकते हैं कि कौन सी कंपनियां निजी हैं और कौन सी सरकारी। तो अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों कि किसी भी सरकारी और प्राइवेट कंपनी को समझने में। तो दोस्तों, अगर बात करें LIC की तो LIC पूरी तरीके से 100% सरकारी कंपनी है, उसके 100% के हिस्सेदारी सरकार के हाथ में है और इन 23 कंपनियां जिनकी हिस्सेदारी निजी और प्राइवेट सेक्टर में विदेशी कंपनियों के हाथों में भी है। और बात करें हम अगर सार्वेन गारंटी की तो सिर्फ और सिर्फ आपके पैसों की जो गारंटी है वो सरकार की तरफ से सिर्फ और सिर्फ LIC ऑफ इंडिया की इंश्योरेंस पॉलिसी पर ही आपको मिल पाती है। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसी ही सत्य और अच्छी वीडियो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत।